नमस्कार, आप देख रहे हैं KABEER NEWS. मैं हूं आपके साथ RICHA KAMAL. कल से चलेंगी पैसेंजर एसी ट्रेन, कितना होगा किराया, कैसे बुक करें टिकट, सभी सवालों के जवाब। भारतीय रेल मंत्रालय ने 12 मई से एक बार फिर ट्रेनों के संचालन का फैसला लिया है। शुरुआती चरण में सिर्फ 15 ट्रेनें चलाई जाएंगी। ये सेवा दोनों तरफ से शुरू होगी, यानी ट्रेन में यात्री अब दोनों तरफ से आ जा सकेंगे। ये सभी 15 ट्रेन सिर्फ नई दिल्ली से विभिन्न शहरों के लिए चलाए जा रहे हैं। कोरोना वायरस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए सरकार ने ट्रेनों के संचालन पर रोक लगा दी थी। अब करीब 50 दिन बाद ट्रेनों को दोबारा चलाया जा रहा है। ये सभी 15 ट्रेनें एसी कोच होंगी और इनका किराया राजधानी ट्रेनों के बराबर होगा। उदाहरण के लिए दिल्ली से पटना का किराया 2000 से 2200 के बीच होगा। ये रेलगाड़ियां नई दिल्ली से पटना, रांची, हावड़ा, डिब्रूगढ़, अगरतला, बिलासपुर, भुवनेश्वर, सिकंदराबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, मड़गांव, मुंबई सेंट्रल, अहमदाबाद और जम्मू तवी का सफर तय करेगी। इन ट्रेनों के लिए टिकट की बुकिंग 11 मई से शाम 4 बजे से शुरू होगी। टिकट केवल IRCTC की वेबसाइट से ही लिए जा सकेंगे। कैसे बुक होंगे टिकट? IRCTC वेबसाइट ऐप के जरिए ही बुकिंग की जा सकेगी। एजेंट के जरिए बुकिंग मान्य नहीं होगी। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सभी यात्रियों के मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप होना ही चाहिए, मतलब आपको यात्रा से पहले ही इसे डाउनलोड करना होगा। सभी यात्रियों के लिए चेहरे को मास्क से ढकना जरूरी होगा। रेल यात्रा शुरू होने से पहले सभी यात्रियों की स्क्रीनिंग कराई जाएगी और जिनमें लक्षण नहीं दिखेगा उन्हें ही यात्रा की इजाजत होगी। ऐसे में स्टेशन पर यात्रा से करीब 1 घंटे पहले पहुंचना होगा, जिससे सारी प्रक्रिया हो सके। क्या ना करें? किसी भी एजेंट से टिकट बुक ना कराएं, वो मान्य नहीं होगा। ध्यान रखें कि ये ट्रेन लिमिटेड स्टॉप पर ही रुकेगी, ऐसे में हड़बड़ी ना दिखाएं, पूरा ब्यौरा देख लें। रेलवे स्टेशन पर टिकट बुकिंग सर्विस पूरी तरह से बंद है, प्लेटफॉर्म टिकट तक नहीं मिल सकेगा। ऐसे में टिकट लेकर ही रेलवे स्टेशन पहुंचे। सिर्फ जिनके पास मान्य टिकट होगा उन्हें ही रेलवे स्टेशन के अंदर जाने दिया जाएगा। अगर संक्रमण के कोई लक्षण दिख रहे हैं तो यात्रा नहीं करने दी जाएगी, इस बात का भी ध्यान रखें।